नमस्कार आप देख रहे क्रेटिव नुज एक्सप्रेस और बड़ी ख़बर हल्दवानी से एक दैनिक समाचार पत्र के बेरी नाग समवादाता को होटल के कमरे से पकड़ कर कोतवाली में लाना और उसके साथ मारपीट करने के अलावा पूरी रात कोतवाली में ही रखनी की सजा दरोगा बिजय पाल सिंग को मिल ही गई दो दिन से हल्दवानी का पत्रकार समाज इस घटना करम का विरोध कर रहा था एक दैनिक समाचार पत्र के बेरी नाग समवादाता सुधीर राठोड के मताविक 15 फरवरी की शाम वे अपने परिवार के साथ हल्दवानी आये थे हमेशा की तरह वे सरस मार्केट के सामने शारदा होटल में ठहरे उनका कहना है कि जब भी वे हल्दवानी आते हैं इसी होटल में ठहरते हैं पुराना परिचे होने के कारण होटल प्रमंदन उनसे आपतारिक ताएं पूरी नहीं करवाता है उनके अनुसार आदी रात को होटल स्टाफ ने उन्हें जगाया और नीचे बुलवाया जब वे नीचे आये तो कोतवाली के दरोगा विजय पाल सिंग ने उनसे पूस्ताच शुरू कर दी साथ ही दरोगा ने उनसे मारपीट भी की वे बार बार दरोगा को अपना परिचाए देते रहे लेकिन दरोगा उन्हें लेकर कोतवाली आ गया यहां भी उन्हें पूरी राद बिठा कर रखा गया सुवे जब उन्हें छोड़ा गया तो उन्होंने मामले की जानकारी हलदवानी के पत्रकार साथियों को दी इसके बाद कल पत्रकारों का एक प्रतिनिती मंडल S.P.C.T. अमिश्रिवास्तफ से मिला था आज दो पहर भी पत्रकारों ने कोतवाली परिसर में दरोगा बिजेपाल सिंग को डेलंबित करने की मांग को लेकर धरना शुरू कर दिया S.P.C.T. अमिश्रिवास्तफ पत्रकारों को समझाने आए लेकिन पत्रकारों ने उनकी एक भी बात नहीं सुनी पत्रकारों ने उन्हें भी खरी खरी सुनाई सुनाई दो पेर बाद कारेबाग कोतवाल ने पत्रगारों के बीच आकर SSP के उस आदेश को पढ़कर सुनाया जिसमें कहा गया था कि दरोगा को निलंबित कर दिया गया है इसके बाद पत्रगारों ने अपना आंदोलन समाप्त करने का ऐलान कर दिया आपको हमारे कायकरम कैसा लगा है नीचे कमेंट बॉक्स में जाए कमेंट करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करते हुए उपर लगे बेल आइकन को दबाना ना भूले ताकि आपको हमारी नई वीडियो मिले सबसे पहले